आज घर के खाने की सीरीज में मैं आपको छटपट त्यार होने वाली बैगन आलू की सब्ची की रेस्पी बताऊंगी यह लिमिटेट मसारे से बनती है और बहुत कामसामे में बनती है और बहुत ही स्वाधिस्ट बनती है तो चलिए बैगन आलू की जटपट त्यार होने वाली सब्ची बनाते हैं गैस अन करते हैं मैंने तेल डाल दिया है इस तेल में से धुआ निकलना बहुत जरूरी है जिससे इसका कच्छापन दूर होगा तो यह आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा तो देखिए तेल में से धुआ निकलना शुरूर हो गया है मैं गैस को दो मिनिट दो सेकेंड के लिए बंद कर दूंगी अगर मैं इसमें अभी मसाले डालूंगी तो सारी मसाले जल जाएंगे तो इसको गैस को मैं बंद कर देती हूं गैस अन करते हैं, यह थोड़ा खंडा हो गया है, हीम, जीरा, जीरा को में थोड़ा गड़कने दूँगी, यह हलका सा सुनेरा हो जाना चाहिए, इसका इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, जीरा देखिए, हलका ब्राउन हो गया है, हरी मिच, इसको में तोड़के गैस को मैंने सिंपे कर दिया है, हल्वी, धनिया, लारमेच पाउडर, यह ओप्शनल है, आप लोग खाते हैं तो डालिएगा, यह देखें, यह मसाला त्यार हो गया है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी, इसको मैं पेज पे कर दूँगी, हसालों ने तेल छोड़ दिया है, अब मैं इसमें ग्रेटेड मैटोज हैं, इसको मैं डाल दूँगी, अब मैं इसको थोड़ा पांच मिनट के लिए फकड़े दूँगी, बैगन को मैंने छोटा-छोटा काटके पानी में ही रखा है, क्य मैंने इसको भी पानी में रख दिया है, तो यह हमारे टमाटर पग गए है, अब मैं बैगन डालूँगी, इसमें से मैंने पानी निकाल दिया है, एक तरफ आप चाय पीजिए, और दूसी तरफ यह जटपट सबजी तियार हो जाती है, इसमें जल टाइन नहीं लगता है, आलू, इस आलू का भी मैंने पानी निकाल दिया था, तो यह घर की सबजी जो है, इस घर के मसाले में ही इसका स्वाध है, सॉल्ट, सॉल्ट आपके टेस्ट के अनुसार है, इतना आप लोग लेते हैं, और मैं इसको फुड़ा मिक्स करतेंगे, इसमें मैं थोड़ा सा धनिया भी डालूंगी अभी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा, इसका अरोमा बहुत अच्छा होगा, एद थोड़ा सा पानी डालूंगी विसल के लिए, अब मैं इसका ठक्तन लगा दूंगी, और इसमें मैं चार्स विसल लगाऊंगी, और यह सक्जी त्यार हो जाएगी, विसल मैंने लगा दी है, आप मैं इसको गैस को आफ कर दूंगी, और विसल निकलने तक इसको 15 मिनिट के लिए छोड़ दूंगी, तो देखते हैं, इसमें मैंने चार्स विसल बजा ली थी, यह देखते हैं, अब मैं आपको बताती मैं बैगन छोटे क्यों काते, और आलू बडा क्यों काता, अब मैं बहुत हलके हाथ से बैगन को थोड़ा मैश करूँगी, आपको बहुत हलके हाथ से ही यह मैश करने हैं, बैगन आलू मैश नहीं होने चाहिए, आप इसमें मैं थोड़ा गरम मसाला डालूँगी, और सब्सटूरी मैखी डालूगी यह भी ऑप्षिनल है आपके पास नहीं है तो कोई वो नहीं है तोड़ा हरा धनिया डालूगी यह देखे कितने अच्छी सब्जी त्यार हो गई है चली निकालते हैं और किसी को अगर प्याज और लेसन डालना है तो हींग की जगे आप और टमाटर डाली है तो यह बैगन आलू की छट पर त्यार होने वाली सब्जी तयार है तो आज मैंने आपको पुनम बड़ी पाक्षाला में छट पर त्यार होने वाली बैगन आलू की सब्जी की रेस्पी बताती है तो अगर आपको यह रेस्पी पसंद आई हो तो आप पुनम बड़ी पाक्षाला चैनल को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें. टेक केर.